हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 24 January 2024 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 24 January 2024 के Daily Current Affairs के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। और साथ ही हम जानेंगे स्टैटिक जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में भी। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा दीपक किस शहर में जगमगाया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अयोध्या। तो अभी हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा दीपक ये अयोध्या शहर में जगमगाया। दुनिया का सबसे बड़ा दीपक अयोध्या में Raam mandir के उद्घाटन पर जगमगाया। 300 फीट की ऊंचाई पर खड़े दुनिया के सबसे बड़े दीपक ने अयोध्या शहर को रोशन किया। दीपक में 1.25 क्विंटल कपास और 21,000 लीटर तेल शामिल किया गया और कुल 108 टीमों ने इसकी तैयारी के लिए एक वर्ष समर्पित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला India innovation centre for graphene यानी IICG कहाँ लॉन्च हुआ है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए केरल। तो अभी हाल ही में भारत का पहला India innovation centre for graphene ये केरल राज्य में लॉन्च हुआ है। India innovation centre for graphene Bharat का पहला ग्राफीन सेंटर है और इसका उद्देश्य ग्राफीन और 2D सामग्री प्रणालियों में अनुसंधान एवं विकास, उत्पादन, नवाचार और क्षमता निर्माण को बढ़ावा देना है। अब बात करें केरल राज्य की, तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन और राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पेप्सिको इंडिया के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी जागृत कोटेचा। तो अभी हाल ही में पेप्सिको इंडिया के नए सीईओ के रूप में जागृत कोटेचा को नियुक्त किया गया है।
पेप्सिको इंडिया ने जागृत कोटेचा को अहमद अल शेख के स्थान पर नया सीईओ नियुक्त करने की घोषणा की है। अब बात करें पेप्सिको की, तो इसकी स्थापना अट्ठारह सौ अट्ठानवे में हुई थी। मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क यूएसए में है और पेप्सिको के अध्यक्ष हैं रेमन लेग्वार्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध शास्त्रीय गायिका प्रभा आत्रे किस घराने की थी जिनका भी हाल ही में निधन हो गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए किराना घराना। तो प्रसिद्ध शास्त्रीय गायिका प्रभा आत्रे ये किराना घराने से थी जिनका भी हाल ही में निधन हो गया। प्रख्यात शास्त्रीय गायिका और पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित प्रभा आत्रे का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। प्रभा आत्रे हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के किराना घराने से जुड़ी थीं। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। साथ ही उन्हें पद्मश्री, पद्म भूषण, राष्ट्रीय कालिदास पुरस्कार और टैगोर अकादमी रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एशियाई मैराथन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए मान सिंह। तो अभी हाल ही में मान सिंह ने एशियाई मैराथन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। हाल ही में एशियाई मैराथन चैंपियनशिप का आयोजन हांगकांग में किया गया। भारत के मान सिंह ने इस टूर्नामेंट में स्वर्ण पदक जीता। मान सिंह एशियाई मैराथन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय पुरुष बन गए हैं और उन्होंने उपविजेता चीन के हुआंग योंग जियंग को पैंसठ सेकंड से हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किसे मलेरिया मुक्त देश घोषित किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी काबो वर्डे। तो अभी हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने काबो वर्डे देश को मलेरिया मुक्त देश घोषित किया है। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने काबो वर्डे को मलेरिया मुक्त देश घोषित किया है। काबो वर्डे गणराज्य को काबो वर्डे या केप वर्डे के नाम से भी जाना जाता है। इसके साथ काबो वर्डे 1973 में मॉरिशस और 2019 में अल्जीरिया के बाद मलेरिया उन्मूलन के लिए डब्ल्यू एच ओ अफ्रीकी क्षेत्र में प्रमाणित होने वाला तीसरा देश बन गया है। डब्ल्यू एच ओ ने अभी तक 43 देशों और एक क्षेत्र को मलेरिया मुक्त प्रमाणन प्रदान किया है। डब्ल्यू एच ओ किसी देश को मलेरिया मुक्त तब प्रमाणित करता है जब वह कम से कम लगातार तीन वर्षों तक राष्ट्रव्यापी मलेरिया संरक्षण में रुकावट दर्शाता है।
अब काबो वर्डे जो देश है इसकी राजधानी प्रेया है, मुद्रा है वहाँ की केप वर्डीन एस्कुडो और वहाँ के राष्ट्रपति हैं Jose Maria Neves. Next question है, हाल ही में किसकी अध्यक्षता में अनुसूचित जाति के हितों की सुरक्षा के लिए एक कमेटी का गठन किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी राजीव गौबा। तो अभी हाल ही में राजीव गौबा की अध्यक्षता में अनुसूचित जाति के हितों की सुरक्षा के लिए एक कमेटी का गठन किया गया। इस समिति का गठन उन लोगों के लिए किया गया है जिसे योग्यता के बाद भी समान रूप से सुविधाएं नहीं मिल रही हैं। इस समिति की पहली बैठक 23 जनवरी 2024 को हुई है और इस समिति में गृह कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग, जनजातीय मामले, कानून मामले और सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग सहित मंत्रालयों के सचिव शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन किस राज्य में किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश। तो अभी हाल ही में पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन ये अरुणाचल प्रदेश राज्य में किया गया। पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश का एक राज्य त्यौहार है। इस उत्सव का नौवां संस्करण पक्के केसांग जिले के सेईजोशा में 18 से 20 जनवरी 2024 तक आयोजित किया गया। त्यौहार का प्राथमिक फोकस वन्यजीव संरक्षण है। अब बात करें अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और राज्यपाल हैं के टी परनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्थान पर गोले मेले उत्सव का आयोजन किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए उधमपुर। तो अभी हाल ही में उधमपुर में गोले मेले उत्सव का आयोजन किया गया। हाल ही में उधमपुर में गोले उत्सव का आयोजन किया गया। इस वार्षिक धार्मिक और सांस्कृतिक उत्सव में भाग लेने के लिए उधमपुर जिले और उसके बाहर से श्रद्धालु मंदिर में आते हैं। गोले मेला एक सांप्रदायिक उत्सव के रूप में धूमधाम से मनाया जाता है और गोले मेला विभिन्न संस्कृतियों और समुदायों के बीच एकता को बढ़ावा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान पर गांव चलो नामक अभियान को शुरू किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए दिल्ली। तो दिल्ली में गांव चलो नामक अभियान को शुरू किया गया है।
हाल ही में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने दिल्ली में गांव चलो अभियान की शुरुआत की है। गांव चलो अभियान ग्रामीण और शहरी समुदायों से जुड़ने के लिए एक राष्ट्रव्यापी अभियान है और यह अभियान 4 फरवरी से शुरू होगा और इस कार्यक्रम में भाजपा कार्यकर्ताओं का लक्ष्य 7 लाख गांवों और शहरी बूथों तक पहुंचकर मोदी सरकार की उपलब्धियों का प्रचार प्रसार करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्कोहल से जेट ईंधन बनाने के लिए पहली पायलट परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। तो अल्कोहल से जेट ईंधन बनाने के लिए पहली पायलट परियोजना का उद्घाटन ये महाराष्ट्र राज्य में किया गया। इस परियोजना का उद्घाटन केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने पुणे में किया। यह परियोजना टिकाऊ जैविक विमानन ईंधन या एस ए एफ का उत्पादन करेगी और यह पायलट प्रोजेक्ट पुणे के पास पिरंगुट औद्योगिक एस्टेट में प्राज उद्योग समूह के अनुसंधान और विकास विभाग में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस शहर में आयुष दीक्षा की आधारशिला रखी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी भुवनेश्वर। तो केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने ये भुवनेश्वर शहर में आयुष दीक्षा की आधारशिला रखी है। केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने भुवनेश्वर में आयुष पेशेवरों के लिए मानव संसाधन विकसित करने के लिए अपनी तरह के पहले केंद्र आयुष दीक्षा की आधारशिला रखी और इसका उद्देश्य अनुसंधान केंद्रित राष्ट्रीय संस्थानों और आयुर्वेद के विकास क्षमता निर्माण और मानव संस्थानों को सशक्त बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को मत्स्य पालन प्रबंधन पर खाद्य और कृषि संगठन की समिति का उपाध्यक्ष चुना गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए भारत। तो अपने देश भारत को मत्स्य पालन प्रबंधन पर खाद्य और कृषि संगठन की समिति का उपाध्यक्ष चुना गया है और भारत सत्तावन वर्षों में पहली बार वैश्विक मत्स्य पालन और प्रबंधन ब्यूरो के सदस्य के रूप में काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने इकसठ साल की उम्र में चौथी बार डकार रैली खिताब जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी कार्लोस सैंज। तो अभी हाल ही में कार्लोस सैंज ने इकसठ साल की उम्र में चौथी बार डकार रैली खिताब जीता है।
सैन जिसे एल मेटाडोर के नाम से भी जाना जाता है, दुनिया के सबसे चुनौतीपूर्ण मोटरस्पोर्ट आयोजनों में से एक में अपने असाधारण कौशल और सहन शक्ति के लिए प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के विश्व धरोहर स्थलों पर सौर ऊर्जा स्टेशनों का उद्घाटन किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी मिस्र। तो अभी हाल ही में मिस्र देश के विश्व धरोहर स्थलों पर सौर ऊर्जा स्टेशनों का उद्घाटन किया गया है। अब स्टैटिक जीके को देखें तो डंकन पास किसके मध्य स्थित है? तो ये स्थित है दक्षिण अंडमान और लिटिल अंडमान के मध्य। सतपुड़ा की पहाड़ियाँ किस राज्य में हैं? मध्य प्रदेश में। भारत की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है? चिल्का झील है। वुलर झील भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश में है? जम्मू कश्मीर में। लोक जलप्रपात का नया नाम क्या है? महात्मा गांधी जलप्रपात। धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है? ये नर्मदा नदी पर है। हिमाचल प्रदेश में किस नदी को चंद्रभागा के नाम से जानते हैं? चिनाब नदी को। कौन सी नदी बंगाल का शोक कही जाती है? दामोदर नदी। नो ट्रम्प शब्द किस खेल से संबंधित है? ब्रिज से। भारत के प्रथम क्रिकेट कप्तान कौन थे? C K Naidu. Time out शब्द किस खेल से संबंधित है? ये क्रिकेट से संबंधित है। एशियाई खेल सर्वप्रथम कब और कहाँ आयोजित हुए? तो ये 1951 में आयोजित हुए नई दिल्ली में। मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? दक्षिण अफ्रीका। नर्मदा नदी जो अमरकंटक से उद्गत होती है वह किस राज्य में है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य में है। अब बात करें कल की वीडियो की, तो कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी के महानिदेशक कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन ए दलजीत सिंह चौधरी। तो दलजीत सिंह चौधरी जो हैं वो हाल ही में सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक बने हैं और इस क्वेश्चन का आंसर लगभग सभी स्टूडेंट्स ने सही बताया था। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, जाति आधारित जनगणना कराने वाला भारत का दूसरा राज्य कौन सा बना है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।